दोस्तों, आप लोगों के काफी दिनों से कमेंट आ रहे हैं कि प्रिंटर के बारे में आपने बहुत सारी वीडियो बनाया हुआ है, तो ink tank printer, inkjet printer, laser printer हम लोगों ने सबके बारे में जाना, लेकिन एक thermal printer आ रहा है, इसके बारे में वीडियो बनाइए। क्योंकि thermal printer आप लोग देख रहे होते हैं, लेकिन आपको ये नहीं पता कि ये प्रिंट कैसे कर रहा होता है। thermal printer आप लोगों में से सभी लोगों ने देखा है, अगर नहीं जानते हैं तो मैं बताता हूं, भले ही आप लोग यूज नहीं किए हैं लेकिन जानते सभी लोग हैं, उसका प्रिंट आउट आप लोग जरूर देखे होंगे, क्योंकि thermal printer से ही प्रिंट होकर के निकलता है। एटीएम मशीन से जो पेपर होता है वो निकलता है। बिलिंग के लिए आप जाते हैं पेट्रोल पंप पर, वहां से जो बिल लेते हैं वो भी thermal printer से निकलता है। आप किसी मॉल में जाते हैं, वहां से जो लंबा सा जो पेज निकल करके आता है, जो रोल सा निकल करके आता है, वो भी thermal printer से ही प्रिंट होता है। वहां पर भी जो लगा हुआ है प्रिंटर वो thermal printer ही है। इसके अलावा शहरों में टिकट वगैरह जो लोग काटते हैं, छोटा सा हाथ में जो प्रिंटर लेकर के रखते हैं टिकट वगैरह काटने के लिए, वो भी thermal printer ही है। इसके अलावा बहुत सारी जगह पर जो है आप इसको देख सकते हैं, बहुत ही स्मॉल होता है, छोटा सा प्रिंटर होता है। और बाकी प्रिंटर के अंदर जो है ए फोर साइज पेपर वगैरह लगता है, नॉर्मल पेपर लगता है, लेकिन इसके अंदर जो पेपर लगता है वो नॉर्मल पेपर नहीं होता है, वो भी थर्मल पेपर ही होता है, एक स्पेशल पेपर होता है। लेकिन इस प्रिंटर की एक लिमिटेशंस होती है कि जैसे बिल वगैरह हो गया, बस कोई भी सामान आपने लिखा, आगे जो है उसका रेट प्राइस वगैरह लिख दिया, यानी कि एक लिमिटेशन है, बस जो है थोड़ा टेक्स्ट वगैरह जो है प्रिंट करके निकालेगा, बहुत डिजाइनिंग्स वगैरह इसके अंदर जो है नहीं निकाल पाएगा, कोई फोटोज वगैरह इससे प्रिंट नहीं होता है, क्योंकि ये सिंगल कलर के आते हैं। हाँ, वो सिंगल कलर अलग-अलग कलर का हो सकता है, जैसे कहीं पर आप ब्लू देख सकते हैं, कहीं पर रेड देख सकते हैं, कहीं पर ब्लैक देख सकते हैं, लेकिन एक जो बिलिंग है हमेशा एक ही कलर का दिखेगा। कुछ कंपनियां बनाई दो या तीन कलर में प्रिंट करने के लिए, लेकिन वो सक्सेस नहीं हुआ, तो फिर ये सिंगल कलर में ही चलता है। और सिंगल कलर में ये इतना सक्सेस है, अगर हम कहें कि इतना ज़्यादा क्यों ये है, तो इसीलिए है कि ये खराब ही जल्दी नहीं होता। क्यों खराब नहीं होता, हम इस पर भी बात करेंगे। बहुत ही ज़्यादा ड्यूरेबल प्रिंटर में से एक है thermal printer. अब हम बात करते हैं कि ये काम कैसे करता है। तो आपने जिस जो पहले वाले जो बैंकों में लगा होता है बड़ा प्रिंटर, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर जो आपने देखा होगा, डॉट मैट्रिक्स जो कि डॉट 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 करके प्रिंट करता है, तो उसके लिए भी पेपर अलग से आता है। दो पेपर होते हैं, नीचे एक पेपर होता है, उसके ऊपर कार्बन होता है, उसके ऊपर एक पेपर होता है। तो कार्बन से छपता है, एक नीडल होती है जो कर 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 करके इस तरीके से कोई भी आप देंगे तो वो उतनी स्पीड से जो है वो नीडल जो है पेपर पे मारता है। तो चूंकि पेपर के अंदर कार्बन लगा हुआ होता है तो वो उससे लिखता हुआ चला जाता है। तो लगभग लगभग वही टेक्नोलॉजी यहाँ पे काम करती है, लेकिन थोड़ा सा अलग हो जाता है। उसके अंदर भी मूविंग पार्ट बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन इस प्रिंटर के अंदर, thermal printer के अंदर मूविंग पार्ट बहुत कम होते हैं। सिर्फ एक छोटा सा मोटर लगा होता है, जो पेज को आगे बढ़ाने के लिए होता है बस, इसके अलावा कोई भी पार्ट इसके अंदर मूविंग वाला नहीं होता है। इसके अंदर जो हेड होता है वो और डॉट मैट्रिक्स का हेड मिलता जुलता है, बस फर्क सिर्फ इतना आता है कि वहां पर नीडल निकल करके प्रेस करती है, यानी वो मूवमेंट हो गया। और thermal printer के अंदर क्या होता है कि जो हेड होता है उस पर भी पिक्सल्स आते हैं, नीडल टाइप के जैसे होते हैं, तो उस पर नीडल नहीं होता, वो पिक्सल्स जो होते हैं एक एक इंडिविजुअल पिक्सल को हीट करने के लिए उसके अंदर सुविधा होती है। जितने पिक्सल में होते हैं सॉफ्टवेयर के जरिए उसको एक एक पिक्सल को हीट किया जा सकता है। और जो पेपर होता है उस पेपर के ऊपर जो है एक कोटिंग लगी होती है, केमिकल की कोटिंग होती है। जब वहां हीट होता है तो अपना कलर बदल देता है, केमिकल के वजह से रिएक्शन होता है और वहां पर वो ब्लैक हो जाता है। तो एक प्रकार का रिएक्शन होता है हीट करके। अगर आप वो पेपर लेकर के आते हैं, अगर उस पेपर को जो बिल वगैरह मिलता है उसको गर्म कर दें तो काला हो जाएगा, गर्म करेंगे तो काला भी हो जाएगा और थोड़ा सा गर्म करेंगे तो जो उस पर प्रिंट हुआ है वो गायब भी हो सकता है। तो टेम्पोररी प्रिंटिंग होता है, जो इस पर प्रिंटिंग हो रही है टेम्पोररी है, ये ज्यादा दिन तक नहीं रहेगी, ये परमानेंट नहीं है। कुछ दिनों तक रखेंगे तो अपने आप वो गायब हो जाएगा, क्योंकि वो हीट से रिएक्शन किया हुआ है और फिर हीट से ही वो गायब हो जाएगा। इस तरीके की इसके साथ में प्रॉब्लम होती है। ड्यूरेबिलिटी उस प्रिंट की बहुत कम होती है, लेकिन प्रिंटर की ड्यूरेबिलिटी बहुत ज्यादा है, क्योंकि उसके अंदर मूविंग पार्ट है ही नहीं। वो हीट होने के लिए बना हुआ है कि एक पिक्सल हीट होता है और लिखता हुआ चला जाता है। मोटर सिर्फ एक होता है जो पेपर को आगे अपने हिसाब से बढ़ाता है बस। तो हेड खराब होता नहीं है जल्दी, बाकी छोटा सा एक मोटर होता है बस। अगर प्रॉब्लम आती भी है तो जो ब्रांडेड कंपनियों का ये प्रिंटर है आराम से बहुत ही कम पैसे के अंदर जो है उसको जो है बदल दिया जाता है, क्योंकि ये प्रिंटर ही हजार रुपए से स्टार्ट हो जाता है, दो चार पांच हजार रुपए का तो बहुत अच्छा प्रिंटर मिल जाता है। तो इसीलिए इसका हेड वगैरह बहुत कॉस्टली नहीं होता है, जैसे ही प्रॉब्लम आती है सीधा वो बदल दिया जाता है, काम खत्म। और बहुत अच्छी लाइफ है, इसीलिए इस प्रिंटर को सबसे ज्यादा यूज किया जाता है कि जल्दी खराब नहीं होगा। और नॉर्मल से सिर्फ बिलिंग निकालनी होती है, जो इलेक्ट्रिसिटी का बिल निकालने वाले आते हैं वो भी इसी प्रिंटर को लेकर के आते हैं। सबसे बड़ी बात कि इसका साइज पूरा कस्टमाइज कर पाते हैं आप, क्योंकि इसके अंदर रोल होता है, जितना बड़ा बिल निकालना है उतना बड़ा बिल आप निकाल लेंगे, ये सबसे अच्छी बात होती है और जल्दी खराब नहीं होता। ज्यादा यूज होने का सबसे बड़ा कारण यही है। लेकिन जो इस पर केमिकल होता है, इस प्रिंटर को अक्सर बैन करने की मांग हो रही है, क्योंकि इस पर जो केमिकल होता है वो आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। तो एक्चुअली जो कभी-कभी यूज करते हैं, बिल लेकर के आ गए, काम खत्म हो गया, उनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जो उस पर बैठ रहा है, डेली उसको फाड़ रहा है, दे रहा है, हाथ में ले रहा है, उसके लिए थोड़ा हानिकारक हो सकता है। यही कारण है कि उसको बार-बार बैन करने की मांग हो रही है। तो इस तरीके से यही इसकी टेक्नोलॉजी है thermal printer की, और यही कारण है कि मार्केट में जो है ये बहुत ही ज़्यादा बिकते हैं। हर दुकानों पे जहां बिलिंग निकालने का काम है वहां पर यही प्रिंटर जो है आपको देखने को मिलता है। तो बस इतना ही छोटी सी टेक्नोलॉजी है। और बेस्ट प्रिंटर thermal printer में कौन-कौन से हैं इस पर भी अगर आप जानना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, मैं इस पर भी वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेशन कैसा लगा प्लीज़ आप कमेंट में ज़रूर बताते रहें।
और किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए उस टॉपिक पर वीडियो आ जाएगी, आप कमेंट करते रहें। मिलते हैं अगले किसी और अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को Subscribe करने के लिए, हमें सपोर्ट करने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।